सो हेलो एवरीवन, तो ICAR की तरफ से एक और नया ऑफिशियल और बहुत ही इंपॉर्टेंट और one of the final updates निकल के आया है and that is regarding your exam date. आपको पता है कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो कैंसिल हो गया था, अभी कुछ ही दिन पहले नोटिस आया था, मैंने वीडियो बना के आपको इन्फॉर्म किया था और अभी मैं आपको फिर से इन्फॉर्म कर रहा हूँ। उस नोटिस में ये लिखा हुआ था कि अभी डेट्स फाइनल नहीं है और डेट्स आपको जल्दी बताई जाएंगी। तो डेट्स यहाँ पे अनाउंस की जा चुकी हैं, लेकिन कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको इसके रिगार्डिंग पता होनी चाहिए। सबसे पहले तो मैं आपको नोटिस पढ़ के बताता हूँ, उसके बाद जो इसके रिगार्डिंग आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें निकालनी है इससे, और जो भी स्टूडेंट ठीक है इसके लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं सीरियसली, उनके लिए भी वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात तो यहाँ पे नोटिस लिखा और उसका रीज़न ये है because आप जानते हैं, ठीक है, पिछली बार भी ICAR के लिए मैंने सारी चीज़ें आपको करवाई थी, चाहे वो सोशल साइंस हो यहाँ पे, चाहे मैथ्स हो, चाहे साइंस हो, सब कुछ हुआ था। ठीक है, ये इस बात में कोई डाउट नहीं कि जो पेपर का लेवल था वो काफ़ी टफ था एज़ कंपेयर टू जो एस्टिमेट लगाया जा रहा था, क्योंकि टेंथ बेस्ड एग्ज़ाम था ये, ठीक है, सिर्फ टेंथ पास लोग ही इसका फॉर्म भर सकते थे आराम से, लेकिन ये एग्ज़ाम का जो लेवल था वो काफ़ी टफ था। उसका सिर्फ और सिर्फ रीज़न ये था कि जो नंबर ऑफ़ एप्लीकेशंस थे, क्योंकि दसवीं पास कर दिया था मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन को, इसलिए नंबर ऑफ़ एप्लीकेशंस बहुत ज़्यादा थे, इसलिए छटनी करने के लिए और कोई स्टेज था ही नहीं जहाँ पे एलिमिनेशन हो सके। ये एग्ज़ाम था, उसके बाद सीधे डीवी और सीधे ज्वाइनिंग, इसीलिए क्योंकि कोई और एग्ज़ाम नहीं था, पेपर को टफ रखना ही था। अभी क्या है, अभी सिर्फ वही लोग एग्ज़ाम में बैठ पाएंगे जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था इन डेट्स को, अट्ठाईस फरवरी से लेके पाँच मार्च के बीच में जो आपका एग्ज़ाम हुआ था, जो अपीयर हुआ था, सिर्फ वही इसमें बैठ सकता है। तो यहाँ पे पहली बात तो ये छटनी हो गई। दूसरा, हो सकता है यहाँ पे अभी क्लियर नहीं है कि इसमें आपका टीयर टू भी करवा लें। क्यों ये मैं चीज़ बोल रहा हूँ, because जो पहला नोटिस इसके पहले निकला था कुछ दिन पहले, उसमें लिखा था कि ICAR जो है वो पूरी तरह से फ्री है टीयर टू करवाने के लिए, यानी कि वो टीयर चाहे तो करवा सकती है, ऐसा मैंडेटरी नहीं कि होगा ही होगा, लेकिन पॉसिबिलिटी है कि हो सकता है। खैर अभी मैं पहले आपको नोटिस पढ़ के बताता हूँ, उसके बाद चीज़ों पे आते हैं। In continuation to the notice this regarding the cancellation of CBT conducted for the uh, technician T1 held from twenty-eight Feb to fifth March, यानी कि जो इन डेट्स को के बीच में आपका एग्जाम हुआ था, it is inform, वो कैंसिल हो गया था। It, uh, it is being informed that the re-examination of CBT for the post of technician T1 will be held on seventh and eighth July twenty twenty-three. सात और आठ जुलाई का आपको ये एग्ज़ाम होगा। पहले देखिए अट्ठाईस से लेके पाँच तक, यानी लगभग बोल सकते हैं छः दिन आपका एग्ज़ाम चला था। बीच में I think एक दो दिन गैप भी था, लेकिन हाँ पाँच दिन तो चला ही था। अभी देखिए सिर्फ दो दिन में ख़त्म कर रहे हैं। सिंपल सा मतलब क्या है कि यहाँ पे जितने लोग बैठे थे उसके कंपैरिजन में यहाँ ऑलमोस्ट आधे होने वाले हैं। आधे क्यों होने वाले हैं? क्योंकि जो वहाँ पे नहीं गए थे वो नहीं अपीयर हो पाएंगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़, काफ़ी लोग जो हैं पेपर दे के छोड़ के सब सो चुके हैं, उनको पता भी नहीं कि कैंसिल हुआ क्या हुआ, हो जाएगा जब हो जाएगा ना आठ जुलाई, हो सकता है उसके बाद वो पंद्रह अगस्त को जो है आज़ादी का <laughs> अमृत महोत्सव निकले और फिर पता चले कि जो है ICAR का एग्ज़ाम दोबारा फिर से हो चुका है। तो इसीलिए ये नंबर ऑफ़ जो यहाँ पे स्टूडेंट्स से काफ़ी कम रहने वाले हैं। तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए अपॉर्चुनिटी है जो एग्ज़ाम में बैठे थे और जिन्हें जिन्हें इस इन्फो के बारे में पता चल चुका है। Because वो मुझे भी पता चलता है ना कहाँ लाखों स्टूडेंट्स हुआ करते थे उस टाइम पे, लेकिन अभी उतने स्टूडेंट्स में वो है ही नहीं, क्योंकि काफ़ी सारे ने कुछ ने तो एग्ज़ाम छोड़ा होगा, काफ़ियों को तो पता ही नहीं है, भूल गए हैं। तो इसलिए आपके लिए जिन लोग, ये जो लोग वीडियो देख रहे हैं जिन्होंने आई का एग्ज़ाम दिया था, ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अब मैं यहाँ पे आपसे जानना चाहूँगा, because मैं भी इसके रिगार्डिंग कुछ प्लान कर रहा हूँ कि मैं आपके लिए इसके लिए कोर्स लेके आऊँ डेडिकेटेडली, because time उतना ज़्यादा नहीं है। अगर देखें तो मई है और जून है, सिर्फ मई और जून है, जुलाई के फर्स्ट वीक में ही तो एग्ज़ाम है, तो मई और जून सिर्फ दो महीने हैं। बस ये है इसमें कि जिसने भी प्रिपरेशन कर ली उसके हज़ार रुपये वसूल हो जाएंगे जो आपने एप्लीकेशन में दिए थे। क्योंकि अब जैसे मैंने फिर से बताया, इसके दो रीज़न्स हैं, एक तो वो मैंने बताया नंबर ऑफ एप्लीकेंट, ये सारी चीज़ें। दूसरा ये भी है कि अब आपको पता है कि टफनेस लेवल क्या थी या फिर क्या लेवल था पेपर का। हमारे हम लोग के पास भी वो पेपर्स हैं, तो वो पहले तो मैं आपको पेपर्स सॉल्व करवाऊंगा, ठीक है, कि कैसे किस तरह के क्वेश्चंस आए थे, अगर आप लोग बोलेंगे तो, because सारी चीज़ें आपके रिस्पॉन्स पे डिपेंड करती हैं कि आप कितना चाहते हैं मेरे से, because मेरे पास भी टाइम लिमिटेड है, तो जितना आपकी नीड होगी, जितना आप डिमांड करेंगे उस हिसाब से यहाँ पे मैं आपको वीडियोज़ दूंगा और साथ ही साथ कोर्स के रिगार्डिंग में मैं आपको फर्दर चीज़ें बताऊँगा। तो इसके रिगार्डिंग आप पहले तो सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम पे जुड़ जाना, ताकि अगर कुछ भी अपडेट आता है इसके आगे रिगार्डिंग तो वो आपको सबसे पहले मिल सके, because सारे अपडेट्स मैं कवर करता रहूँगा और इसके कोर्स के रिगार्डिंग भी मैं आपको जल्दी इन्फॉर्म करूँगा। तो मेक श्योर सब्सक्राइब कर लीजिए और बाकी आपकी कुछ क्वेरी है, कुछ डिमांड है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, उसके रिगार्डिंग मैं वीडियो बनाऊँगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।